शिव और प्रियांका सुलझा रहे थे अपना मुद्धा कि तभी यहां पर पहुच गई निम्रित और उनके साथ स्टैन भी और पीछे से शालीन भी आ गए वेल यहां पर जो प्रियांका है वो अपनी बाते कहती नजरा रहे थी शिव को लेकर शिव से वो कहती नजरा रहे थी कि उनके कैरेक्टर के बारे में उन्होंने इसलिए बोला क्योंकि यहां पर उन्होंने कुछ सुना है और वो भी शालीन के मूँ से जी हां यहां पर जो शालीन है उनकी तो वाट अब लगने वाली है क्योंकि यहां जो है प्रियांका ने शाल जब golden boys आये थे तो कुछ character को लेकर बात हुई थी वो कहते नजर आई थी कि शिव और Stan के character के बारे में शालीन ने कुछ कहा था कि golden boys ने ऐसी सी बाते की थी और इसी वज़े से मैंने भी ये बात जो है वो पीच मिलाई थी इसके बाद यहाँ पर जो शिव है वो कुछ और भी जाती है कि शिव और प्रियाँका की कुछ भी बात चीत हो दोनों के बीच अची सी bonding हो जाए यह वो बिलकुल भी नहीं चाहते हैं और तभी यहाँ पर आप देख सकते हैं कि शिव जो हैं वो बात ही कर रहे होते हैं कि तभी हान निमृत भी आ जाती हैं और इसके बाद यह उनकी दाल तो बिल्कुल भी नहीं गलने वाली है तभी तो वो बार-बार आकर प्रियांका और टीना की बुराईया करते रहते हैं खास्तोर प्रियांका की टीना की तो वो हर कोई जानता ही है कि वो बिल्कुल भी उन्हें पसंद नहीं करते हैं प्रियांका को शिव से अलग करने के लिए हर कोई कोशिश कर रहा है और यहां पर निम्रित बिल्कुल भी नहीं चाहती है कि शिव और प्रियांका की जो misunderstanding है वो दूर हो लेकिन यहां पर दोनों इस बात को ठीक करने की कोशिश करते हैं तब ही मंडली आजाती है और फिर यहीं पर प्रियांका ने जो है वो शिव को बड़ी बात बताई शालीन को लेकर अब यहां शालीन जो है वो अपना अलग गेम खेल रहे हैं उन्हें पता है कि भई अब जो है ले देकर मंडली ही बची है क्योंकि वो अकेले गेम तो खेल नहीं पा रहे हैं क्योंकि जब वो अकेले होते हैं तो वो अपने आपको lonely फिल करते हैं वह हमेशे अपने आपको बिचारा दिखाते हैं जिसके बाद लोग काफी ज़दा उनके उपर कॉमेंट करते हैं और उनको काफी अप्रिशेट करते हैं उन्हें कंसोन करते हैं यहाँ तक कि जो सुम्पूL है उन्हें भी दया आगई थी मंडली भी काफी ज़ादा उन पर दया करती रज़राई थी लेकिन प्रयांका को पता है कि शालीन क्या है टीना को भी पता है कि शालीन क्या है अलाकि टीना भी क्या है ये बात भी प्रयांका अची तरह से जानती है क्योंकि प्रियांका रियल में इस गेम को समझती है तो इसी वच्छा से यहां पर शालीन जिस तरीके से मंदली के बीच जाकर बैठे हुए है यहां पर प्रियांका ने वो चीज कर दी तो यहां पर जो शालीन है वो मंदली में जाकर बैठे हुए है तो प्रियांका ने पूरी तरीके से जो शिव हैं उन्हें क्लियर कर दिया कि भई इसी शालीन की वज़े से मैंने तुम्हें ये सारी बाते बूली है तो अब जो है शालीन का क्या फिर से शिव जो है वो सपोर्ट करेंगे वैसे तो शिव को भी शालीन के बारे में पता है अब यहाँ पर जो प्रयांका है उन्होंने शालीन के बारे में ये कहा है तो अब देखना दिलिचस्प होगा कि अब आगे मंडली में क्या शालीन ठहर पाते हैं या यहाँ से भी आउट होते हैं इस वीडियो में बस इतना ही विग बॉस के लेटेस्ट अबडेट के लिए फ